कहानी शुरू होती है। हम देखते हैं झेंग अब जियांग के घर पर मेड की जॉब करने लगी थी। काम करके जब वो घर पर आती है तब फिर से लैंडलॉर्ड आकर रेंट की बात करने लगता है। अब ये झेंग के पास ज़्यादा पैसे नहीं थे कि दोबारा से वो उसे पैसे दे सके। घर का खर्च चलाना ही उसके लिए बहुत ही मुश्किल होता है, इसीलिए वो सुबह सूरज की किरण निकलने से पहले बैग पैक करके बच्चों को साथ लेकर जियांग के घर पर चली जाती है। उसे ये बात अब जियांग से भी हाइड रखनी होती है, इसलिए वो बैग को सीढ़ियों पर रख देती है और बच्चों को रूम में छिपा देती है और शांत रहने को कहकर दोबारा से काम पर लग जाती है। लेकिन बच्चे एक हों तो शांत हो जाएं, जहां पर तीन या चार बच्चे हों वहां पर शांति की उम्मीद करना नामुमकिन होता है। खैर जेंग काम पर लगी होती है, तभी बच्चे शोर मचाने लगते हैं, साथ ही जियांग के लैपटॉप को भी तोड़ देते हैं, जिसके बाद रोना शुरू कर देते हैं। ये आवाज़ सुनकर झेंग फौरन ही उनके पास पहुंच जाती है। तभी पीछे से जियांग आ जाता है। वो इतने बच्चों को देखकर हैरान हो जाता है। अगले ही पल झेंग और कुनकियान अपने सारे प्रॉब्लम जियांग को बताने लगते हैं कि उनके पास सड़क पर रहने के सिवा दूसरा कोई रास्ता ना बचा था, इसलिए वो बच्चों को लेकर यहाँ पर चली आई है और शाम को वो चली जाएगी। जियांग झेंग को इतनी मुश्किल में कैसे देख सकता था, क्योंकि अब तो वो झेंग से प्यार करना शुरू कर दिया था। ये बात अलग है कि झेंग को इस बात का एहसास अभी ना हुआ था। जियांग कहता है कि ठीक है, तुम बच्चों को लेकर लिविंग रूम में सेट हो जाओ। ये सुनकर झेंग के साथ बच्चे भी बड़े खुश हो जाते हैं। इस तरह इनकी ये मुश्किल अब हल हो जाती है। दूसरी तरफ जेनली के सास बच्चों के साथ बहुत ही बुरा बर्ताव करना शुरू कर देती हैं। इस बात से तंग आकर बच्चे झेंग को कॉल करते हैं और अपने सारे प्रॉब्लम झेंग को बता देते हैं। अब झेंग कर भी क्या सकती थी, वो तो खुद ही इस वक्त परेशानी से घिरी हुई है। वो बच्चों से कहती है कि तुम उनकी बातों को मानते हुए कुछ दिन उनके पास रह जाओ, जब मेरे पास पैसा आ जाएगा तो मैं दोबारा से तुम लोगों को अपने पास ले आऊंगी। इस तरह बच्चों को अब थोड़ी सी उम्मीद मिल जाती है। वो दादी के नजरों से बचकर रहने लगे थे, लेकिन जब कोई दिल में नफरत ले आए तो उसके सामने बड़ों का टिक पाना तो मुश्किल होता है, ये तो बच्चे होते हैं। खैर अब वो बच्चे बहन की बात को मानते हुए दादी के दिल में जगह बनाने के लिए उनके रूम में जाकर क्लीन करने की बात सोचते हैं, जिससे कि दादी जब देखें तब बच्चों से बड़ी खुश हो जाएं और उन्हें दोबारा से प्यार करने लगे। लेकिन बच्चों की सोच उन पर उल्टी पड़ जाती है, क्योंकि बच्चों से दादी की इत्र वाली बोतल टूट जाती है, जिसमें दादी सर पर आसमान उठा लेती हैं। हंगामा करके जेली और सुजरू को बुलाती हैं और बच्चों के हजारों गलतियों को गिनाना शुरू कर देती हैं और बच्चों को मारने के लिए आगे बढ़ती हैं। जेली मदर इन लॉ को रोक लेती है, तभी सुजुरू स्टिक लेकर आगे बढ़ता है, वो उसे भी रोक लेती है। जिसके बाद तो क्या था, दादी कहने लगती हैं कि इनके माँ बाप ने इनको सलीका नहीं सिखाया है।
जाहिलों की तरह इनकी परवरिश की गई है, इनको मैना नाम की तो कोई चीज़ पता ही नहीं है। यह सुनकर टोटो और जोजो रोने लगते हैं, कहते हैं कि उनकी गलती है तो उन्हें ही बुरा कह लो, मगर मेरे मरे हुए माँ बाप को बुरा मत कहो। बच्चों की यह समझदारी देखकर जेनली रो पड़ती है। अब वो सास के दिल को सुकून देने के लिए बच्चों को बहुत ज्यादा मारती है, इतना कि उनके पैर पर मार्ग भी पड़ जाता है। अब रात में टोटो और जोजो दर्द से तड़प रहे होते हैं, तभी जेनली उनके पास रोते हुए आती है और माफी मांगने लगती है। कहती है कि तुम मुझे मार लो, सब मेरी वजह से ही हो रहा है। बच्चे और भी रोने लगते हैं। तभी ससुर उनके पीछे आकर माँ की ये तड़प देखकर सैड हो जाता है और वापस लौट कर जाने लगता है। और जेनली रोते हुए बच्चों के घाव पर मरहम लगाने लगती हैं और प्यार से उन्हें गले लगाकर कहती हैं कि अब से वो दादी के हर कामों से दूर रहेंगे। बच्चे समझदार होते हैं, माँ की बात को मान जाते हैं और वो समझ भी चुके होते हैं कि उनकी माँ बड़ी ही अच्छी है, लेकिन दादी की वजह से ये सब हो रहा है। खैर बच्चे अब सो जाते हैं। तभी हम दादाजी को देखते हैं जो कि अपनी बेटी के बाल से बने हुए उस खिलौने को देख रहे होते हैं और युवान को याद कर रहे होते हैं। तभी हाईली उनके पास आती है, तभी हाईली उनके पास आती है, कहती है कि दादा आप फिर से उम्मीदें लगा रहे हैं, ये आपको बहुत ही दुख देगा। वैसे दादा की तड़प गलत नहीं थी क्योंकि ये उनकी ही बेटी का खिलौना था जिसे प्यार से उन्होंने 40 साल पहले अपनी बेटी को दिया था। और हाईली उस आदमी के घर भी गई थी। उसकी बेटी जिसका नाम हुरु होता है वो हुरु के बाल को लेकर डीएनए टेस्ट करा चुकी होती है, जिससे ये साबित हो गया था कि वो दादा की ही बेटी थी और ये आदमी दादाजी का दामाद है। लेकिन हाईली अब नहीं चाहती थी कि ये लोग आएं और उसकी हर चीज में बंटवारा करें, वो अकेले ये सब पर कब्जा करना चाहती थी। इसलिए उस आदमी से वो कह देती है कि दोबारा से कभी तुम दादाजी के पास मत आना और डीएनए टेस्ट में ये साबित हो गया है कि तुम मेरे रिलेटिव नहीं हो, तुम सिर्फ पैसों के लालच में हमारे रिश्तेदार बनने का नाटक कर रहे हो, तुम सबको मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ। उस आदमी को हाईली की ये बात बहुत ज़्यादा बुरी लगती है क्योंकि वो ज़रा भी लालची नहीं था, सिर्फ अपनी वाइफ की आखिरी वसीयत को पूरा करने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि उसकी वाइफ यानी कि दादा की बेटी मरने से पहले अपने हस्बैंड से कहकर ये मरी होती है कि उसके फादर की वो तलाश करके इस खिलौने को उन्हें दे दें। अब वो आदमी देने की बात को मान जाता है और कहता है कि ठीक है, तुम मेरा खिलौना मुझे वापस कर दो, मैं अपनी वाइफ के फादर को सिर्फ उसी खिलौने के जरिए ही तलाश कर सकता हूँ। लेकिन हाईली उस खिलौने को देने से मना कर देती है क्योंकि वो तो दादाजी के पास होता है, उसे वो कैसे ला सकती थी। उस आदमी के पास से चली जाती है।
अब अगली सुबह होती है, दादाजी कंपनी जाते हैं। वो आदमी इसी खिलौने को लेने के लिए कंपनी आया होता है। अब दादाजी को देखते ही उनके पास आ जाता है और कहने लगता है कि आप मेरे वाइफ के फादर नहीं हैं, कोई बात नहीं, लेकिन उस खिलौने को मुझे दे दें। वो आपकी नज़र में कीमती नहीं है, लेकिन मेरी नज़र में वो बहुत ही कीमती है, क्योंकि मैं उसी के ज़रिए अपनी वाइफ के फादर को तलाश कर सकता हूँ। यह सुनकर दादाजी चौंक जाते हैं। दादा के साथ जियांग भी होता है। वो कहता है कि और कौन सा सबूत है आपके पास जिसके जरिए हम समझ सकते हैं कि युवान आपकी ही वाइफ थी। यह सुनते ही वो आदमी युवान के बचपन की एक फोटो निकालता है, जिसे देखते ही दादा तड़प उठते हैं, क्योंकि ये तो उन्हीं की बेटी होती है। अब दादा उससे पूछते हैं कि कैसे आपकी वाइफ मर गई और कितने दिन हुआ, जिस पर वो आदमी कहता है कि आपसे इससे क्या मतलब है, जब आप मेरे रिलेटिव हैं ही नहीं तो ये बात आप क्यों पूछ रहे हैं। दादाजी कहते हैं कि हम ही तुम्हारे वाइफ के फादर हैं। यह सुनकर वो आदमी हाईली के वो सारी पिछली बातें बताने लगता है। दादाजी हाईली की ये बातें सुनकर चौंक जाते हैं। उस आदमी को अपना कार्ड देते हैं और कहते हैं कि जब भी उसे जरूरत महसूस हो तब वो दादा को कॉल कर सकता है। ये कहते हुए वो ऑफिस में चले जाते हैं और हाईली को अपने ऑफिस में बुला लेते हैं। फिर हाईली से कहते हैं कि तुम इतनी गिरी हुई हो, हमें इस बात का तो पता था ही नहीं, तुम चाहती ही नहीं हो कि मैं तुम्हारी मौसी को तलाश करूं और तुम सब पर अकेले ही कब्जा करना चाहती हो और मेरे एम्प्लॉयर्स को भी तुमने ही हटाने की बात सोची। अरे अच्छे इंसान बन जाओ, ऐसे चालाक बन के इंसान के नाम पर धब्बा क्यों बन रही हो, अपनों को ही धोखा दे रही हो। ये कहते हुए दादा बेहोश हो जाते हैं। तभी जियांग और जुनू यहाँ पर आ जाते हैं जो कि दादाजी को संभालने लगते हैं। अब हाईली दादा की नज़र में दोबारा से अच्छा बनने की कोशिश में लग जाती है, जिसमें वो जुनू से हेल्प लेती है। जुनू उसकी चालाकियों में शामिल नहीं होना चाहता था, लेकिन हाईली जुनू को भी उल्लू बनाकर अपने मकसद में लगा देती है। जैसे कि दादाजी से कहती है कि वो आदमी से मिलकर उसके पास उसे ले आएगी, लेकिन जुनू से कहती है कि हमें उस आदमी से मिलना ही नहीं है। जुनू के बहुत समझाने के बाद दोबारा से वो उस आदमी के पास जाती है। फिर उस आदमी से कहती है कि तुम मेरे अंकल हो, ऐसे गरीबी में कैसे रह सकते हो, दादाजी के पास जाओ और अपना हक उनसे मांग लो, इस तरह जल्दी तुम अमीर बन जाओगे। लेकिन वो आदमी बहुत ही ईमानदार होता है, कहता है कि मैं मेहनत करके खाना जानता हूँ, किसी का पैसा हमें नहीं दिखता। लेकिन हाईली कहती है कि तुम खुद गरीबी में रह सकते हो, लेकिन तुम्हारी उस बच्ची का क्या जिसका हमारी प्रॉपर्टी पर हक भी है, फिर भी तुम उसे गरीबों वाली जिंदगी दे रहे हो। बाप तो बाप होता है, बेटी के लिए तड़प उठता है। हाईली को यहाँ से भेज देता है। फिर बेटी के लिए एक अच्छा सा कपड़ा लाता है और उससे कहने लगता है कि बेटा जल्दी तुम अमीर बनने वाली हो, क्योंकि तुम हाईली ग्रुप के चेयरमैन की पोती हो। अब वो लड़की भी तड़प उठती है कि वो खोई हुई लड़की जिसकी उसने फोटो देखी थी, क्या वो उसकी माँ है? ये बात उसके फादर ने अभी तक उससे हाइड रखी थी।
बेटी और पिता के बीच में इमोशनल बातें होने लगती है। तभी टोटो और जोजो को हम देखते हैं, जिसके पास दादी आती हैं और कहती हैं कि इस बच्चे को देखो, हम दो मिनट में आ रहे हैं। ये कहकर वो बाहर चली जाती हैं। ये बच्चा जेनली का होता है, जिसे टोटो और जोजो अपने बहन की तरह समझने लगते हैं। अब वो बच्चा पॉटी कर देता है और फिर रोने लगता है। ये देखकर टोटो और जोजो गर्म पानी लेकर डायपर चेंज करने की बात सोचते हैं। तभी वहाँ पर दादी आ जाती हैं। अब वो हंगामा कर देती हैं कि ये बच्चे तो मासूम की जान लेना चाहते थे। ये कहते हुए जेनली और सुजुरू को कॉल करके बुला लेती हैं, लेकिन बच्चों से पूछने के बाद जेनली और सुजुरू समझ जाते हैं कि दादी बात का बतंगड़ बना रही हैं, बच्चे सिर्फ डायपर चेंज करना चाहते थे। ये बात अलग है कि उन्हें गर्म पानी का अंदाज़ा नहीं था, लेकिन दादी बच्चों को बुरी तरह से डांटने लगती हैं और मारने लगती हैं। जेनली बच्चों को बचा कर रूम में ले आती है। अब रात होती है, दोनों सोते हैं। तभी जोजो उठ जाता है और कहता है कि मेरी वजह से टोटो को इतनी बातें सुननी पड़ती हैं और माँ भी रोज डांट खाती है, मैं इस झगड़े की असली वजह हूँ। ये सोचते हुए वो घर से चला जाता है, लेकिन मन ही मन कह रहा होता है कि वो बड़ा होकर टोटो से ज़रूर मिलेगा। अब सुबह होती है, जेली जब बच्चों को उठाने आती है तब जोजो गायब होता है। ये देखकर वो घबरा जाती है, चारों ही तरफ उसे तलाशने लगती है। तब इस सुजरू को जब ये बात पता लगती है तब वो भी तलाशने लगता है। अब टोटो झेंग को कॉल कर देती है। अब जियांग और झेंग बच्चों को तलाशते हुए पहले जेनली के घर पर आते हैं, फिर चारों तरफ तलाशने लगते हैं, लेकिन बच्चा उन्हें कहीं भी नहीं मिलता क्योंकि जोजो तो भागते हुए एक होटल पर पहुंच गया था। तभी उसे बहुत तेज की भूख लगती है और तभी उसे एक गिरा हुआ पैसा मिलता है जिससे वो कुछ सामान लेता है और खाने लगता है। अब उसको खाता हुआ एक पंद्रह साल का लड़का देख लेता है। अब वो जोजो को खाना खिलाता है, फिर जोजो से उसकी बातें पूछने लगता है, जिस पर उसे पता चलता है कि जोजो अपने घर से भाग आया है, लेकिन अपनी बहन से मिलने के लिए वो उसके घर पर जा रहा है। अब वो अपने लीडर को बुला लेता है, टोटो को अपने साथ लेकर चला जाता है। ये लोग बच्चे पकड़ने का काम किया करते थे और बच्चों को सेल कर दिया करते थे। जोजो उस लड़के से दोस्ती कर लेता है, धीरे धीरे उसके दिल में भी जगह बना लेता है। अब एक सुबह वो लड़का सुनता है कि लीडर ने जोजो को भेज दिया है, शाम को जोजो को उस जगह पहुंचाया जाएगा। ये सुनकर वो लड़का जोजो को चुपके से भगा देता है, जिससे कि वो बच्चा बच जाए। जैसे ही वो होटल पर लाता है, होटल वाला जोजो को देख लेता है क्योंकि जियांग चारों ही तरफ जोजो की फोटो लगा देता है। अभी वो यहाँ पर फुटेज देख रहा होता है, तभी वो लीडर यहाँ पर आ जाता है। अगेन जोजो को पकड़कर कार में बिठाकर भाग निकलता है। तभी जियांग झेंग भी बाहर निकलते हैं। वो होटल वाला आदमी बता देता है कि उस लड़के को कार वाला लेकर भाग गया। अब जियांग और झेंग उस कार का पीछा करने लगते हैं। काफी दूर एक जंगल में वो पहुंच जाते हैं जहां पर बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें होती हैं। तभी वो पंद्रह साल वाला लड़का गाड़ी को रोक देता है और उस लीडर को मार मार कर उसके पैर को पकड़ लेता है और जोजो को भागने के लिए कह देता है।
इस तरह जोजो अब भाग रहा होता है। जियांग और झेंग भी गाड़ी से उतरकर चारों ही तरफ उसे तलाशने लगते हैं। तभी वो लीडर अगेन जोजो को पकड़कर एक बिल्डिंग में घुस जाता है। तभी वो पंद्रह साल वाला लड़का भी उस बिल्डिंग में पहुंच जाता है। अब मारपीट शुरू हो जाती है। इसी शोर को सुनकर जियांग और झेंग भी पुलिस के साथ यहाँ पर आ जाते हैं। जियांग पहले उस गुंडे के पास पहुंच जाता है, जिस वजह से वो गुंडा जियांग को मारकर बेहोश कर देता है। तभी यहाँ पर पुलिस आ जाती है और उस गुंडे को पकड़ लेती है। अब बच्चों और जियांग को उनके घर भेज दिया जाता है। जियांग को हल्की ही चोट आई होती है, लेकिन वो झेंग की अटेंशन पाने के लिए अभी तक बेहोश होता है। झेंग उसके लिए जैसे ही रोना शुरू करती है, जियांग हंसने लगता है। अब ये लोग ठीक होकर जिनली के घर पर पहुंच जाते हैं और कहने लगते हैं कि बच्चे को हमें वापस दे दो। जिनली इस बात के लिए राजी नहीं हो रही थी, लेकिन उसके साथ चाहती थी कि बच्चे चले जाएं। अब कई घंटे के बाद के बाद जियांग और झेंग बच्चों को ले आते हैं। जोजो बहुत ही तेज होता है। जियांग से उसकी अच्छी दोस्ती होती है। वो जियांग से कहता है कि पक्का एक दिन आप ही मेरे जीजू बनेंगे, क्योंकि आपकी नज़रों में मैंने झेंग दीदी के लिए प्यार देखा है। ये सुनकर जियांग हंसने लगता है। इस तरह हंसते खेलते इनका वक्त गुजरने लगता है। अब एक शाम हाइली जियांग के घर पर पहुंच जाती है, क्योंकि हेल्प लेने के लिए वो कई बार जियांग के पास कॉल कर चुकी थी, लेकिन वो बच्चों को तलाशने में बिजी होता है, इसलिए वो उसकी कॉल को रिसीव नहीं किए होता। अब हाइली जियांग के घर पर इतने बच्चे देखकर चौंक जाती है। जियांग हंसने लगता है, तभी हाइली झेंग को भी देख लेती है। अब क्या था, झगड़े के मूड में जियांग के पास खड़ी हो जाती है, लेकिन जियांग उसे साइड में ले जाकर सारी कहानी बताने लगता है। लेकिन हाइली को झेंग का यहाँ पर आना बहुत ज्यादा बुरा लगता है। वो मनी मन कहती है कि जियांग तुम सिर्फ मेरे ही रहोगे, इसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े मैं कर सकती हूँ। ये कहते हुए जुनू के पास जाती है और उसे सारी परेशानी बता डालती है। जुनू कहता है कि जियांग वैसा नहीं है जैसा कि तुम सोच रही हो, लेकिन हाली बड़ी ही शातिर होती है। शाम को जियांग के घर पर आकर झेंग के सामने जियांग को किस कर लेती है। जियांग उसका ये रूप देखकर पागल होने लगता है। तभी झेंग कहती है कि मुझे यहाँ पर रहना ही नहीं चाहिए था, तुम सबको हमारी वजह से बहुत ही दिक्कत हो रही है। अब जियांग कहता है कि पहली बात ये कि वो मेरी जीएफ नहीं है, और दूसरी बात ये कि तुम यहाँ से तब तक नहीं जा सकती हो जब तक कि तुम्हारे पास ढंग से पैसे ना आ जाएं। लेकिन झेंग किसी की कहाँ सुनने वाली, वो तो बस खुद के मन की ही किया करती थी। अब वो दोबारा से उस मोटी लेडी के पास पहुंच जाती है और जॉब की बात करती है। तभी वहां पर जुनू आ जाता है। अब जुनू से मिलकर वो एक हॉस्टल का इंतजाम कर लेती है। तभी हम दादाजी को देखते हैं, इसके पास वो आदमी अपनी बेटी को लेकर पहुंच जाता है। दादाजी उसे देखकर बड़े ही खुश होते हैं। उस लड़के में उन्हें अपने युवान के सूरत नजर आ रही थी। दादाजी अपनी बेटी की एक एक बात उस आदमी से पूछ रहे होते हैं और हुरु का हाथ पकड़े होते हैं। हुरु भी दादाजी से बड़े ही प्यार से बातें कर रही थी। दादाजी कहते हैं कि थोड़े दिन हमारे साथ रह लो और बहुत सारी हेल्प देने की बात करते हैं, लेकिन हुरु के फादर हर चीज़ के लिए इनकार कर देते हैं और कहने लगते हैं कि हुरु अगर आपके कहने पर रुकना चाहे तो रुक सकती है, मैं उसे मना नहीं करूँगा। जिस पर हुरु दादा के हाथ को छुड़ाते हुए खड़ी हो जाती है और कहती है कि दादा मैं आपके पास मिलने आया करूँगी, लेकिन अपने फादर को अकेला नहीं छोड़ सकती। उनकी दुनिया में सिर्फ मैं ही एक खुशी हूँ, मैं पापा की इस खुशी को छीन नहीं सकती हूँ। दादा हुरु की ये प्यारी बातें सुनकर स्माइल करते हैं और प्यार से उसके सर पर हाथ फेरते हुए उसे बाय कह देते हैं। दादा को हुरु के लिए ये प्यार देखकर हाइली को बहुत ही जलन होती है। तभी हम चेंग को देखते हैं जो कि जियांग के घर में होती है। आज बच्चों के साथ बहुत ही खुशी मना रही होती है क्योंकि कल ही वो नए घर में शिफ्ट होने जा रही थी। इसी खुशी में वो डांस कर रही होती है। तभी जियांग भी यहाँ पर आ जाता है। अब वो बिना कुछ जाने समझे इन लोगों का डांस देखकर खुद भी डांस करने लगता है। फिर कहता है कि तुम सब इतने खुश क्यों हो? तभी उसे ये बात पता चलती है कि ये सब कल जाने वाले हैं। ये सुनकर वो कहता है कि तुम सब यहाँ पर रह जाओ। जिंग कहती है कि तुम बहुत ही गुस्सा करते हो, अपनी कोई भी चीज़ यूज नहीं करने देते, अगर हमें आज़ादी दे दो तब मैं रुक जाऊंगी। ये सुनकर जियांग कहता है कि पूरे घर में रह सकती हो लेकिन मेरे रूम में मत जाओ। इस तरह इनमें मजाक मस्ती होने लगती है। जियांग के बहुत कहने के बाद भी जिंग जाने का फैसला चेंज नहीं करती। अगले दिन ये लोग नए घर में पहुंच जाते हैं और उसे कंपनी में जॉब भी मिल जाती है। यह सब जुनू उसके लिए किए होता है। अब वो ड्यूटी पर जाती है। तभी बच्चे घर से बाहर निकलते हैं। कुछ बेकार पड़े हुए फर्नीचर को घर में लाने की बात सोचते हैं। इसी बीच टोटो को चोट लग जाती है। तभी दूसरी तरफ से होरू आ रही होती है, इन बच्चों को देख लेती है और टोटो होरू को देखकर पहचान जाती है क्योंकि होरू और उसके फादर ने ही उस कार्टून वाले एक्सीडेंट में उसे बचाया होता है। अब ये लोग साथ में बातें करने लगते हैं। अब कुनियान और हुरु के बीच अच्छी दोस्ती बन जाती है। अब ये लोग फर्नीचर की बात कहने लगते हैं, जिस पर हुरु कहती है कि मेरे घर पर चलो, सारा ही फर्नीचर तुम्हें मिल जाएगा। बच्चे पैसे ना होने की वजह से उसके घर जाने से मना कर देते हैं। तभी हुरु कहती है कि मेरे फादर रिसाइकलिंग का वर्क करते हैं, तुमको मुफ्त में ही हमारे यहाँ फर्नीचर मिल जाएगा। अब इतना कहने के बाद फर्नीचर घर में आ जाता है और हुरु से अच्छी दोस्ती बच्चों की भी हो जाती है। अब शाम होती है। झेंग जब घर में आती है तब ये सामान देखकर बच्चों से पूछने लगती है। तभी उसे हुरु और उसके फादर के बारे में पता चलता है। वो सोचने लगती है कि इतने अच्छे लोग इस दुनिया में कहाँ से आए। वैसे अब वो हुरु को गिफ्ट देने की बात सोचने लगती है। दूसरी तरफ दादा कंपनी में मीटिंग कर रहे होते हैं जिसमें हाली होती है और अपनी राय रखती है, लेकिन दादाजी कंपनी को अपनी तरह चलाने की बात कहते हैं। साथ ही जियांग की भी बात मानी जाती है। वो कहता है कि पुराने एम्प्लॉय को अपनी जगह पर रखा जाएगा और नए एम्प्लॉयज़ को समझने के बाद ही उन्हें उनकी जगह दी जाएगी। हाइली को यह बात बहुत ही बुरी लगती है। वो जियांग से इस मसले पर बहस करने लगती है, लेकिन जियांग उसकी कोई भी बात को नहीं सुनता। तभी वो कहती है कि तुम खुद को संभाल नहीं पा रहे हो, कंपनी क्या खाक संभालोगी? किसी भी यंग गर्ल को बिना शादी के खुद के घर में रख रहे हो, ये कौन सा तरीका है? जिस पर जियांग कहता है कि वो मेरा घर है, मैं यंग से लेकर बूढ़ी तक किसी भी लेडी को रख सकता हूँ, इसमें तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये कहते हुए हाइली के पास से चला जाता है और हाइली पैर पटकते रह जाती है और यहीं पर इस पार्ट का एंड हो जाता है। अगले पार्ट में हमें इसके आगे की कहानी का पता चलेगा, जो कि जल्द ही हमारे इसी चैनल पर अपलोड किया जाएगा। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें, जिससे कि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आपके पास पहुंचे। फ्रेंड्स, ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।